नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारतवाज आप देख रहे हैं हमारा चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं हर रोज मोवाल और केम्पूटर टेक्नलोजी से जोड़े हुए धेट सारे वीडियो लेकर आता रहता हूँ अगर आपको माईल चैनल पर नए है और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देज़े हैं चलिए दोस्तों आज के वीडियो शुरू करते हैं गूगल फॉर्म की शरंकला में आप देख सकते हैं मैंने ये वीड क्रिएटर क्विज टेस्ट एग्जां पेपर गूगल फॉर्म को कैसे क्रिएट कर सकते हैं इन सभी को आप लोग का प्यार जो है बहुत जादा मिल रहा है आज इसी कडिमे मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप कोई टेस्ट कोई क्विज जो कि अपने स्कूल कॉलेज औ पास जो test form open उसके साथ एक time limit set हो after then जैसे वो time limit खतम हो जाए उससे पहले या तो user उसको submit कर दे इस friend उसको submit कर दे या वो स्वता ही एक time के बाद जो आपने दिया होगा वहां से finish हो जाएगा और इसका use कैसे किया जाता है कैसे हम इसे google form में लगा सकते हैं आज मैं आपको live यह देखाऊंगो चलिए दोस्तो गूगल form पर चलते हैं यहां से जाएंगे टाइप करेंगे Google form गूगल form पर आने के बाद जो है हमें जाना है यहां नीचे जो दिंगती है गूगल form free online service यहां क्लिक करने के बाद दोस्तो हमें इसको open करना है यहां तीन डॉट आप देख पा रहे होंगे desktop sites है यह हमने desktop sites से इसको open कर लिया है अभी आपके आएंगे दो option है personal और business हमें हाल फिलाल personal में जाना है go to google forms पर क्लिक देंगे यह देखिए दोस्तो हम आ गए हैं यहां पर आप देख सकते हैं कुछ हमारे यहां पर पहले से Google Forms बने हो गए हैं मैंने एक quiz नाम का Google Form जो कि अपने पिछली वीडियो में बनाया था quiz कैसे बना सकते हैं आप मैं इसका link आपको आई बटन पर देखेंगा आप वहां से जाके इसको भी देख सकते हैं हम form open करेंगे quiz वाला देखें दूस्तों यह हमारा form open हो गया है अभी यह सारा form यहां पर लगा हुआ है अभी मैं आपको बताता हूं कि यहां पर जो हमें टाइमर कैसे लगाना है टाइमर हम कैसे set कर सकते हैं यहां आप देख पारे होंगे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि हमें करना क्या होता ह यहां मैंने उसको install कर रहा है जो add-on हम use करते हैं लेकिन आप जहां मेरी photo दिख रही है उसके पास में जो तीन dot है इस पर click करेंगे और यहां से आप जाएंगे add-ons जो आपको second last option नीचे से देख रहा है add-ons पर आप click करेंगे यहां दोस्तो add-ons पर click करने के बाद क्योंकि थोड़ा सा network speed का issue हो सकता है यह add-ons open होने में देखी यह हो गए है open यहां आप देख सकते हैं यह काफी सारे add-ons जो है google form support करता है इन सबी का कुछ न कोछ अलग-अलग use होता है दोस्तो start stop timer वगरा use लगाने के लिए आप देख सकत है एक form limiter करके है इसका आप यूज कर सकते हैं यहां पर देख रहा है और जूम करके आपको दिखा दिता हूँ यह देखी टाइमर और प्रोटेक्टर है इसके बाद आप नीचे और भी देख सकते हैं यहां सर्टिफिकेट जनरेट किये जाते हैं वह भी यहां असानी से हो होता है हम इस पर click करेंगे click करके यहां पर लिका रहा होगा दोस्तों Uninstall क्योंगि मेरे में Andrea ULL देखी यहां install लिखा रहा है, यहां पर आप लोगों के उसमें लिखाएगा install, आप यहां से उसको install करेंगे, कैसे install किया जाता है, वह मैं आपको किसी दूसरे form को करके दिखा देता हूँ, हम उपर वाला कर लेते हैं, timer plus protector, इसको यहां हम click करेंगे, click करने के बाद देखी, य यह install करने का option आगया है, हम यहां से click करेंगे, यह हम install किया है, install करने के बाद दोस्तों यह continue मांगता है, बोलता है कि आप जो है permission देएं इसको यहां से install होने के लिए, हम continue करेंगे, यह हमारी Gmail ID मांगेगा, जिस Gmail ID से हम Google Forms और इस add-on को यहां से add कर रहे हैं, तो हम उस ID से देखिए, यहां sign in है, यहां हम click करेंगे, और हम वो सभी permissions उस add-on को देने वाले हैं, जो जो permissions उस add-on को आपके Google Forms पर run कराने के लिए, जिन जिन जीओ की जरूरत पड़ती है, वे सभी देखिए, view और Google Classroom Classes, view and manage your forms in Google Drive, यह सभी जो है, हम यहां से नीचे allow करने बाले हैं, यह हमने allow कर दिया है, अलाओ करने के बाद अब जो मेरे personal add-ons है दोस्तों, वहां पर यह भी add हो गया है, देखिए, यहां पर आगया है done, हम यहां पर done कर देंगे, हमें mail भी आगया है इसका, installation successful हो गया है, चलिए दोस्तों, अब मैं दिखाता हूँ आपको, यह कहां हमें show ह होता है, अभी हम यहां से इसको cross करके पीछा जाएंगे, यह हमारा form open हो गया है, अभी आप यहां देख पा रहे होगे, जहां से हम यह theme लगाते हैं, theme के पास में आपको add-ons का यह button दिख रहा है, यह जो आपको rectangle में मैंने आपको show किया है, यहां इस add-on पर click करने के बाद, जितने भी add-on आज तक मैंने यहां install किये हैं, जिनका मैं use करता हूँ, वह सभी देखेंगे, देखे, हम यहां click कर रहे हैं, यह देखे, add-on click कर दिया है, certifying यह किस काम आता है, यह automatically certificate बनाने के काम आता है, form presenter plus timer, जिसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ, नीचे भी दो add-ons हैं, वह भी timer वाला काम करते हैं, तो हम form presenter plus timer पर click करेंगे, दोस्तों यहां पर click करने के बाद एक option आया है, वह option में setup मांगता है, देखी, यह यहां आगया है option, option में आ रहा है form presenter plus timer, यहां पर जो है, इसको already यह क्योंकि running condition में है, और यहां पर नीचे लिखा आ र रहा होगा, क्योंकि यह हमने यहां पर जो है, इसको already लगा लिया है, यह यहां से run करने के लिए जो कि है, दोस्तों हमें यहां से एक बार फिर से इसको open करना होगा, Google form को, क्योंकि जब यह run हो जाता है, और जब हम नया form को install करते हैं, तो वहां पर कुछ processing होती है, जिसमें कि वह add-on जो है, उस setup में नहीं आता है, हम अभी यहां से आपको दिखाते हैं, उस add-on पर click करके, और add-on पर click करने के बाद, देखते हैं यहां पर form presenter plus wire में क्या लिखाता है, देखी दोस्तों, यह लिखा आ गया है, setup, यहां setup लिखा आ रहा है, आप देख सकते हैं, form presenter plus timer मे उपर आपको दिख रहा है, setup, अभी हम setup पर click करेंगे, यहां देखी हमें setup पर click कर दिया है, एक setup नीचे, pop-up window की तरह open हो गया है, यहां लिखा आ गया है, form presenter, अभी दोस्तों, सारा खेल इसी सीच का है, यहीं से timer लगाए जाएगा, यहीं से वह window present की जाएगी, window किस तरीके से present की जाएगी, यह आप देख सकते हैं, मेरी idea गई है, नाम आ गया है, quiz लिखा आ गया है, इसको आप change भी कर सकते हैं, आप यहां और कुछ लिख सकते हैं, आप यह first image आपके test की उपर आएगी, आप यहां से image change कर सकते हैं, आप title में लिख सकते हैं, जो भी आप यहां लि दिख सकते हैं शो इंस्ट्रक्शन के बाद इसके बाद जो है आप बैग्राउंड लगा सकते हैं टाइटल वेलकम मैसेज का कलर चेंज कर सकते हैं आप यहाँ पर नीशे देख रहे हैं टाइम कंड्रोल दोस्तों यही है वह में चीज जो की दो अप्शन लिख रहे हैं आप चाहते हैं कोई बड़ा एक्जाम आप ले रहे हैं दो घंटे का तीज घंटे का तो आप यहाँ पर ब्रेक एलाउ कर सकते हैं कि एक स्टूडेंट जो है कितने यहां पर ब्रेक ले सकता है एक मिट पहले हम एलर्ड शो कर देंगे एलर्ड मैसेज में लिखायेगा फॉ इस सफिक्साइब किया होता है दोस्तो स्पडेंट आप यहां पर आपको जोन असे स्ट्रिक्त टाइयमर यहां पर सट करना होगा तब जाके वह हैं को मैं जैसे आप dw publish form view published form copy link to clipboard view audience dashboard हम यहां publish form पर click कर देते हैं यहां से यह form जो है फिर से रिपब्लिश हो जाएगा और इस form connector में आ जाएगा आप हमें क्या करना है यहां से second वाला option है copy link to clipboard यहां से link को copy कर देते हैं इसको जो है अब आप अपने group में WhatsApp इमेल जहां से भी आप इसको शेर करना चाहें मैं हल फलाल आपको यहां Google Chrome पर ले चलता हूं और Google Chrome पर लेने के बाद यहां पर हम इसको paste करेंगे और paste करने के बात देखते हैं कि यह किस तरीके से रन होगा देखिए दोस्तों लिखा आ गया है form presenter यह test जो आ रहा है लिखा आ गया है presenting form quiz जो हमने title दिया था quiz for example यह यहां पर logo आ रहा है Google form का यहां पर आप अपने test का या आपके school college organization का photo लगा सकते हैं दो मिनिट का समय है हम यहां से start करेंगे start करते ही दोस्तों यह हमसे sign in मांगेगा क्योंकि हमने एक email id पर इसको restrict कर दिया है यह हम start पर click करते हैं देखी दोस्तों यह start हो गया है लिखा आ रहा है current time current time की घड़ी भी चल रही है start कितने वजे हुआ यह भी दिख रहा है time कितना शेश है यह भी दिख रहा है और total दो मिट के यह परेक्षा है अब यहां देख रहे हैं आप sign in मांग रहा है हम यहां से sign in पर click कर देते हैं यह हमने sign in कर दिया है उसके पास में दूसरी टैप window open हो गई है यहां पर हम इस form को यहां पर fill करेंगे form fill करने के बाद आप नीचे देख पा रहा होंगे दो window आप ओपन दिख रहे हैं एक में timer चल रहा है एक में आपको paper दिख रहा है ऐसा क्यों हो रहा है जो एक मिनिट बाद बचने पर जो message show होना था वह message भी यहां show होने लगेगा और उसी तरीके से हम इस form को भनने के बाद यह एक ID यहां पर आती है जो कि track करती है कहां से यह form को भरा गया कैसे fill किया गया आप देख सकते हैं अब देखिए वो आपको message लिखा गया है form is closing soon submit before time out यह remaining time एक मिट बचा है यहां पर जो है form बंद हो जाएगा आप उसको उससे पहले submit कर दें तो दोस्तों यह timer था आप देख सकते हैं यह आपका paper है इस paper को आप यहां से fill out कर सकते हैं चलिए हम paper को भर देते हैं यह हमने नाम भर दिया है यहां से हम इसके answers भर कर देते हैं और हम चाहते हैं कि इसकी copy हमारे mail पर भी आये और यह हमें दोस्तों submit करते हैं देखी submit करते ही यहां response हम score देख सकते हैं हमारा यह score open हो गया है हमें उपर देख सकते हैं आप mail आ गया है यह हमारा response हमारे दस में से दस नमबर आए है यह ID track हो गई है और यहां पर जो है form का time जो है जैसे यहां खतम होगा तो यह submit हो जाएगा अभी हम आते हैं आपको वहीं पर लेकर चलते हैं जहां से यह Google form में entry आई हो हूँ आपको इस वीडियो में आज बोड़ी तरीके समझ में आ गया होगा और भी अगर आपकी कुछ कोशन्स हैं तो वह कोशन्स भी हाप मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में कूश सकते हैं इस वीडियो को जादर जादर शेयर कर सकते हैं देखिए दोस्तों के पास में response आ आता है काफी अच्छी यह प्रोसेस है हमने जो सेरीज चलाई है गूगल को पर अभी जैसे जैसे और वीडियो बनेंगे हम यहां यूट्यूब पर पब्लिश करते जाएंगे और मैं आशा करता हूँ आंगे भी आप लोग इसी तरीके से इन वीडियो को अपना प्यार दे यूट्यू